साल 2019 बहुत ही दिल्चस्प माना जा रहा है क्योंकि अभी अभी लोग सब चुना होकर हटे हैं और वर्ल्ड कप का अगाज भी होने जा रहा है वर्ल्ड कप से पहले भारत और बांगल देश के बीच अभ्यास मैच खेला गया भारत ने पहले खेलते हुए 50 ओवर में 7 विकेट पर 369 रन बनाए जवाब में बांगल देश की टीम 49.3 ओवर में 214 रन बनाकर सिमट गी बांगल देश के कप्तान मुर्तजा ने टॉस जीत कर पहले गेंद बाजी का फैसला किया भारत के 102 रन पर 4 विकेट गिरने के बाद टीम की कमान लोकेश राहूल और MS दोनी ने संभाली दोनी ने 78 गेंदों में 113 रन बनाए वहीं लोकेश राहूल ने 99 गेंदों पर 108 रन की पारी खेली दोनों ने 5 विकेट के लिए 104 रन की साजिधारी की वहीं गेंद बाजी की बात की जाए तो चहल और कुलदीप ने 33 विकेट लिए अभ्यास मैच में भारत ने जीत हासल तो कर ली किया यही परदर्शन भारत वर्ल्ड कप में भी जारी रख पाएगा यह देखना दिल्चस्प रहेगा कैमरा परसन रजेश के साथ रवी शंकर टीवी पंजाब जिलंदर